कुछ न कुछ सोच करके तो अपने पार्टी में शामिल किया है। तो सोचे हैं, उसके अनुसार हम कार्य भी कर रहे हैं और आगे करते भी रहेंगे। हम मेरा भ्रमण जो हो रहा है, पार्टी के हित में हो रहा है और पार्टी के लिए हम काम कर रहे हैं।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बाहुबली विधायक Ritlal Yadav की पत्नी पंचायत चुनाव लड़ सकती हैं और इसको लेकर Ritlal Yadav उनकी फील्डिंग भी कर रहे हैं। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि लगातार Ritlal Yadav Danapur और उसके इलाके में जा रहे हैं, वहां पर लोगों के साथ जनसंपर्क अभियान भी जोर शोर से चलाते दिख रहे हैं। वो लोगों तक पहुंचते हैं, उनकी समस्याओं को सुनते हैं और निवारण भी करते हैं। ऐसे में ये स्पष्ट हो रहा है कि Ritlal Yadav सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि अपनी पत्नी की जीत के लिए भी जनता का दिल जीतने की कोशिश कर रहे हैं। और इस कवायद में, इस प्रयास में वो बाढ़ और मोकामा तक पहुंच गए, यानी कि उनकी पत्नी की जीत सुनिश्चित करने के लिए Ritlal Yadav कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ रहे। जब हमारे संवाददाता ने Ritlal Yadav से ये जानने की कोशिश की कि क्या आपकी पत्नी इलेक्शन में उतरेंगी, क्योंकि पंचायत चुनाव में आपकी पत्नी को लड़ने को लेकर खूब चर्चाएं हो रही है, तो Ritlal Yadav ने क्या कहा, पहले सुनिए।
बीते दस दिनों में जो आप कर रहे हैं, पालीगंज से लेकर विक्रम तक जा रहे हैं और मतलब कि Danapur के आसपास के जो भी इलाके हैं आप वहां भ्रमण कर रहे हैं, Danapur विधानसभा से बाहर जा रहे हैं। क्या आपके दिमाग में ऐसी रणनीति है कि आप अपनी पत्नी को एमएलसी का चुनाव लड़वाना चाहते हैं या नगर निकाय का चुनाव चला? कोई ऐसी बातें तो दिमाग में जरूर होगी आखिर क्यों Danapur से बाहर रितलाल को जाना पड़ रहा है, वो भी हर दिन?
पार्टी हमें कुछ न कुछ सोच करके तो अपने पार्टी में शामिल किया है। तो सोचे हैं, उसके अनुसार हम कार्य भी कर रहे हैं और आगे करते भी रहेंगे। हम मेरा भ्रमण जो हो रहा है, पार्टी के हित में हो रहा है और पार्टी के लिए हम काम कर रहे हैं।
लेकिन चर्चाओं का बाजार गर्म है कि आप चाहते हैं कि जो नगर निकाय चुनाव जो bihar में होने वाले हैं पंचायत के, उसमें आपकी पत्नी भी चुनाव लड़ने जा रही हैं, इसी की तैयारी Ritlal Yadav कर रहे हैं और महफूज सीट और मजबूत सीट ढूंढ रहे हैं।
ये तय करना हमारा पार्टी का है, पार्टी तय करेगी, फिर आगे आपसे बात करेंगे।
तो आपने सुना, भले ही स्पष्ट लहजे में Ritlal Yadav ने ये ना कहा हो कि उनकी पत्नी पंचायत चुनाव में उतर रही हैं, लड़ रही हैं, लेकिन उन्होंने ना भी नहीं किया, जिससे ये स्पष्ट हो रहा है कि Ritlal Yadav की प्लानिंग है कि उनकी पत्नी को पंचायत चुनाव में उतारा जाए, क्योंकि वो कह रहे हैं कि ये पार्टी का निर्णय है, पार्टी जो कहेगी वही होगा। तो Ritlal Yadav अपनी पत्नी की जीत को लेकर अभी से ही फील्डिंग कर रहे हैं, क्योंकि bihar में पंचायत चुनाव होना है, मार्च के बाद इसका अनाउंसमेंट होगा, जिसको लेकर अब Ritlal Yadav अभी से ही पूरी तैयारी कर रहे हैं।
Danapur इलाके के आसपास जितने भी क्षेत्र आते हैं वहां पर हर रोज वो जाते हैं, अलग अंदाज में लोगों के दिल जीतने की कोशिश भी कर रहे हैं। यानी कि चुनाव में अपनी जीत तो उन्होंने सुनिश्चित कर ली, विधायक तो बन ही गए, लेकिन अपनी पत्नी को पंचायत चुनाव में जीत दिलाने के लिए Ritlal Yadav ने एड़ी चोटी एक कर दिया है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।